नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Pradeep Kumar Sarkar. Welcome back to my channel garden rooftop nursery style. दोस्तों, मेरे सामने जो पौधा आज आप देख रहे हैं ये है वेरीगेटेड Ficus. तो ये वेरीगेटेड Ficus जो कि मैंने एक महीना पहले इसको रिपोर्टिंग किया था, नर्सरी से मैंने लेके आया था, मैं आपसे शेयर भी किया था। तो रिपोर्टिंग के बाद देखिए इसका कितना अच्छा ग्रोथ हो चुका है, कितना बढ़िया जो है इसका ये जो शेप है वो भी मतलब देखने देख देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। जबकि इसका जो लीव्स है ये तो अट्रैक्टिव है ही है। और कैसे केयर करना चाहिए आपको Ficus के प्लांट को, इसके ऊपर जो है पूरा जानकारी मैं आज आपसे शेयर करूंगा। तो बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और मेरा जो चैनल है Garden Rooftop उसको subscribe कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ऑल बटन के साथ, ताकि जैसे मैं नया वीडियो अपलोड अपलोड करूंगा आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आप उसको तुरंत देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए देखिए, ये जो Ficus की प्लांट है, देखिए ये वेरीगेटेड वाला Ficus जो कि बहुत सारा इसका वैरायटीज़ है, बहुत सारा स्पेसीज है। ये जो लीव्स है, लीव्स के भी डिफरेंट शेप है। तो ये Ficus जो कि इसका जो स्पेसीज है Ficus Compacta है। तो दोस्तों ये Ficus plant जो कि एक ऑर्नामेंटल प्लांट्स है, आप इसको जो है एक इंडोर प्लांट तो नहीं बोल सकते हैं, लेकिन फुल्ली आउटडोर भी नहीं है। तो इस Ficus plant का जो हाइट है ये तो बहुत ज़्यादा हाइट हो जाता है, करीबन छः से आठ फीट तक भी इसका हाइट, उससे भी ज़्यादा हो जा हो सकता है। तो इसको जो है प्रूनिंग करके आप इसको, इसका साइज़ जो है आप छोटा रख सकते हैं। जब आप पॉट में ग्रो कर रहे हैं तो आप इसको प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे कभी भी मतलब कहना इसको आप प्रूनिंग कर सकते हैं, सॉफ्ट प्रूनिंग कर सकते हैं। जैसे देखिए इसमें ये जो ब्रांच मतलब तीन तीन ब्रांच निकला है, लेकिन तीन ब्रांच के साथ साथ देखिए इसके इसमें जो है देखिए ये ये भी छो, मतलब छोटा छोटा ब्रांचेस यहाँ से निकल रहा है। तो आप इसको अगर कट करके इसको अगर मतलब आप प्रूनिंग कर देंगे, इस इसको जो है प्रूनिंग अगर ये प्रूनिंग कर देंगे तो ये जो छोटा वाला ब्रांचेस है ये और भी मतलब तेज़ी से बढ़ बढ़ेगा और ये ये फैलेगा अभी और आपका बुशी भी बन जाएगा। तो ये प्लांट्स जो है बुशी बन जाएगा। तो दोस्तों फर्स्ट जो है केयर मैं आपकी बात करता हूँ इसका वाटरिंग का। तो ये जो है एक ये जो सॉइल है एक तो वेल्डेड होना चाहिए और सॉइल में थोड़ा सा जो है मॉइस्चर आपको मेंटेन करना है। रेगुलर बेसिस पे इसको वाटरिंग तो करना है, लेकिन जब तक ऊपर का सॉइल मतलब थोड़ा सा सूख नहीं जाता है तब तक इसको जो है वाटरिंग नहीं करना है, क्योंकि सॉगी सॉइल या तो ओवर वाटरिंग इस प्लांट के लिए ठीक नहीं है। अगर सॉगी सॉइल रहेगा तो आपका जो ये प्लांट्स है, ये इसका जो लिप्स है ये गिरना शुरू हो जाएगा और आपका प्लांट्स भी ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए सॉगी सॉइल नहीं होना चाहिए, ओवर वाटरिंग नहीं होना चाहिए। जब तक ऊपर का सॉइल नहीं सूखता है तब तक आप इसको वाटरिंग मत कीजिए। नेक्स्ट जो है लाइट की मैं बात करता हूँ, sunlight. तो ये आप अगर इंडोर में ग्रो करना चाहते हैं तो जहाँ ब्राइट लाइट हो वहाँ अगर आप इसको प्लेस करेंगे, लेकिन फिर भी मॉर्निंग की दो तीन घंटे की सन जो है इसको अगर लगता है तो ये बहुत ही अच्छा ग्रो करता है। एकदम लो लाइट में जो है ये प्लांट अच्छा नहीं ग्रो करता है। और अगर आप आउटडोर में ग्रो करते हैं तो मॉर्निंग जो है सन इसको मिल जाए दो तीन घंटे की समर में तो वो अच्छा है। दो तीन घंटा से थोड़ा सा ज़्यादा अगर विंटर में मिल जाता है तो भी चलता है। लेकिन दोस्तों फुल सन में इसको मत रखिए। ये जो है डायरेक्ट ब्राइट लाइट में बहुत ही अच्छा ग्रो करता है। अगर इसके साथ दो तीन घंटे की मतलब डायरेक्ट लाइट अगर इसको sunlight अगर इसको मिले। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है इसको केयर जो कि Fertilizer की मैं बात करता हूँ, ये जो है ऑर्गेनिक Fertilizer अगर आप दो तीन साल में दो तीन बार अगर आप इसको ऑर्गेनिक Fertilizer दे देंगे, जैसे काउडंग मैन्योर या तो वर्मी कंपोस्ट या या तो लीफ कंपोस्ट जो कि नाइट्रोजन रिच Fertilizer होता है, उस उसको अगर आप इसको प्रोवाइड करेंगे तो ये बहुत ही अच्छा आपका ग्रो करेगा। तो दोस्तों इसका जो मैंने बताया, एक तो है लीव्स जो है गिर गिर सकता है अगर आप इसको ओवर वाटरिंग या तो सॉगी सॉइल रहेगा तो इसका ज़रूर ध्यान दीजिए। दूसरा जो है बिल्कुल इसको डायरेक्ट sunlight में मत रखिए। sunlight जो है आप इसको प्रोवाइड कीजिए, लेकिन छानी हुई धूप हो तो अच्छा है। जहाँ पे शेडी एरिया हो वहाँ पे अगर आप इसको प्लेस करते हैं तो फिर ये ग्रो अच्छा ग्रो करता है। इसका पेस्ट का प्रॉब्लम की मैं बात करता हूँ। पेस्ट का जो है आप इसको ध्यान पे रखना है। ऐसे तो हाँ जो है स्पाइडर माइट्स then मिलीबग्स, इससे उससे बचने के लिए अगर आप टाइम टू टाइम जैसे पंद्रह बीस दिन में एक बार अगर आप इसको नीम ऑयल की स्प्रे कर देंगे तो ये प्लांट जो है हेल्दी रहेगा और पेस्ट फ्री भी रहेगा। तो दोस्तों नेक्स्ट ये तो एक हार्डी प्लांट है, आप इसको कटिंग से आप इसको ग्रो कर सकते हैं। इसका जो है, इसका जो ओल्ड स्टेम होता है तो उसको आप कट करके जैसे जैसे ये ऐसा ऐसा इससे थोड़ा मोटा जो स्टेम होता है तो उसको कट करके आप इसको कटिंग्स डाल सकते हैं। तो कटिंग से ये ये जो पौधा है ये इजीली ग्रो हो जाता है। तो दूसरा जो है आप इसको नर्सरी से ला के भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। तो आप इसको आप देख ही रहे हैं कि कितना अच्छा इसका फोलिएज है। इस फोलिएज का जो कलर है देखिए वेरीगेटेड लीव्स जो कि बहुत ही अट्रैक्टिव लीव्स है और बहुत ही अच्छा देखने में लगता है। तो अगर आप इसको नर्सरी से लाते हैं, इसका जो प्राइस है ये करीबन ये सौ रुपया के आसपास मतलब आपको मिल जाएगा। सौ रुपया में ये पौधा जो है आपका मिल जाएगा। तो आप इसको नर्सरी से ला के भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक ऑर्नामेंटल प्लांट्स के तौर पे आप अपना बगीचा में रख के आपका अपना बगीचा का जो शोभा है वो बढ़ा सकता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये जो जानकारी मैंने आपसे शेयर किया है ये Ficus के प्लांट के बारे में आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और मेरा जो चैनल है गार्डन रूफटॉप, उसको सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जैसे मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा, आप उसको सबसे पहले देख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, thank you very much for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye and happy gardening. Thank you दोस्तों।